हर्योग नमो नमा आप सभी का भी अच्छू पार साला में स्वागत हैं जैसा कि हम लोग का जो क्रम था त्यारी का वो लगातार मोहर मोहर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है और लगभा कि जो यूपूप पर जा रही है फ्री क्लास से जा रही है उसको देख करके जो अधर से इपलाई आ रहा है वही है ठीक है न तो इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे कुछ बच्चे क्लास को देख करके जो आइण हो रहे हैं आप भी जो जो हम लोग त्यारी कर रहे थे उसमें समय का भाव बाह भी आता तो हम लोग फिर से जो परसंग जितना छूटा होते हैं अब बताएं तर्क संग्राह यह जो तर्क संग्राह नामा की जो पुस्तक है तर्क संग्राह की लेखक कौन है तो इसके लेखक जो है वह है अन्नमभट ठीक है तर्क संग्राह की जो लेखक है वह है अन्नमभट ठीक है तर्क संग्राह की लेखक कौन है अन्नमभट ठ पूश क्या रहा है कि कती गुणा है कितने गुणा है तो मैंने आप इसले वीडियो में बताया था कि चतुर विंसती गुणा है ठीक इसका उत्तर क्या होगा तो चतुर विंसती ठीक है माने 24 स्कुन इसके होंगे 24 स्कुन ठीक है तो इसमें यह जो तर्ग संक्रा है यह न्या नियाय और वैसेसि का प्रक्रण अगर्णत है ठीक है नियाय और वैसेसि का यह प्रक्रण अगर्णत है ठीक है प्रक्रण अगर्णत है यह नियाय वैसेसि का प्रक्रण अगर्णत है क्या तर्क संग्रहा अब तर्क संग्रहा की लेखक कौन है तर्क संग्रहा की लेखक अन्न भट्ट जी है ठीक है इसका मंगलाचन क्या है कि विधाय हिर्द विश्वेसम और निधाय हिर्द विश्वेसम और निधाय गुरु बंदनम और गुरु की बंदना का विधान करके क्रियते तर्क संग्रहा की रचना कर रहा हूं कौन कह रहा है तो अन्नम भट जी कह रहा है ठीक है क्योंकि कहते हैं कि विश्वेसम भगवान विश्वनात की ठीक है अन्नम भट जी बारानसी में थे बनार्प समय थे कासी में थे ठीक है तो इसलिए उन्हें भगवान विश्वनात की ठीक है इस प्रकार के निधाय हिर्द विश्वेसम विधाय गुर्वंतनम बाला नाम सुपभधाय क्रियते तर्क संग्रहा तो किस प्रकार के बालकों के नहीं जो पैदा हुई है नहीं जो पैदा हुए हो कैसे पड़ बालकों के लिए ठीक है तो इसे बालकों के लिए न्याय प्रवेस के लिए न्याय सास्त्र में प्रवेस हो जाए इसलिए सुख पूरवग प्रवेस हो जाए तो कहा सुख पूरवग ठीक है सुख पूरवग प्रवेस हो जाए ऐसे बारुकों के लिए मैं तरक संग्रा की रचना करना हूँ से लिए उम्होरें स्यूद。 तर्ख संग्रहां में सब्च भी में सब्च सब्च पडातां इस प्रकार का ग्रंथ है तो तर्ष संग्रा भया न्याय वैसे सिका प्रकार से कुछ प्रस्ट है आई हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रस्ट पर जाते हैं होता है फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं अगला ट्रापिक क्या है हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले प्रस्ट पर अपने चलते हैं अगले प्रस्ट पर अपने चलते हैं अगे हम लोग बढ़ते हैं अगला प्रस्ट हमारा है जो बारा नंबर कोईशन है इसको आप सभी प्रस्ट को लेकिए प्रस्ट क्या है कि सश्टी तंत्र किम थीक है माने सश्टी तंत्र क्या है या किस दर्स्ट सम्वंदित है ऐसा यह प्रस्ट पोच रहा है तो बताए क्या न्याये दर्षन से संधित को यह सभी जानते हैं कि यह सांखे दर्सन से संबंदित है ठीक है सांखे दर्सन से संबंदित है तो सही उत्तर इसका सश्ची तंत्र इस संधितर का संधितर का अपर नाम है अगला प्रस्ण हमारा क्या है पूंच रहा है कि जो तेरा नंबर प्रस्ण है ठीक है आप सब्सक्राइब तेरा नंबर प्रस्व में कहें क्या रहा है तो भाईया तेरा नंबर प्रस्व में कहें रहा है कि सखी सब्द जो है ठीक है तो उनका सब्द सखी सब्द क्या है सखी सब्द ठीक है सखी सब्द का दुतिया एक वचन में रूप होगा तो आपको बताना है सखिम रूप होगा, कि सखी होगा, कि सखायम होगा, ठीक है, आप सभी को इसका आंसर दे रहा है, तेरा नंबर कोईस्टन बहुत ही मांत्यपोर कोईस्टन है, इक जाम में अक्सर ऐसे पूछ लिए जाते हैं, आप सभी रूप याद कर लीए, राम का, ब याद किया रहेंगे, तो बड़े आसानी से आप कर ले जाएंगे, इसका सही उत्तर क्या है, तो सखायम है इसका, ठीक है, सखी सब्द का, दुदिया एक वचन का रूप क्या होगा, तो भया, इसका जो प्रशन है, इस प्रशन का उत्तर, कौँस्दा है, डी नंबर है, ठी बी नंबर इसका प्रशन सही है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने चौदे, चौदावे कोस्टर पे, चौदा नंबर क्या है हमारा, चौदा नंबर का जो प्रशन है, और क्या है, कि अधो लिखते शो, हरी सब्द से पंचमी विभक्ते है, रूपम धास्ती, ठीक है हरी सब्द जो है, जो हरी सब्द लिखा है ना भईया, हरी सब्द, हरी सब्द का पंचमी विभक्ती में रूप नहीं है, आपको बताना है, क्या हरे बनेगा की नहीं बनेगा, आपको बताना है, क्या हरे बनेगा की नहीं बनेगा, आप सभी लोग जल्दवाजी कर देता है एक्याम में जल्दवाजी क्या करने है कि भाईया? इसे लिखा कि अधो लिखते हैं हरी सब्द दसफ पंचवी विखती भाईया नहीं पढ़ेंगे पीछे वारा नहीं पढ़ेख्या है कि रूपम नास्ती है वेलिखा तो मोई लोग का समाम तो हो गया था तो सबसे पहले तो आपको ये करना है कि जो question है उस question को बढ़ियां से एक बार दू बार समय जैसा भी आपके पास हो ठीक है तो उसको कम से कम तो दू बार प्रशन को आप पढ़िये ही पढ़िये ठीक है जब आप पहली बार जब पढ़ेंगे तो प्रशन समय नहीं आएगा दूसरी बार जब पढ़ेंगे तो आधा बोद होगा ये जिस समय नहीं रहा है कि हरी सब्द की पंच्चिमी भक्ती का रूप नहीं है ठीक है जो नहीं है ये ध्यान रखना है नहीं तो मार के चले आएं किसी पर तो आपको चूड़ा नंबर प्रशन का जो उत्तर है आपक तो इसका उत्तर क्या होगा, D, ठीक है, D उत्तर जो है, यह, उसका, सही, उत्तर है, ठीक है, आप सवी लोग इसको देखिए, इसी प्रकार से, अन्य सब्द रूपों को Profid ध्यान से बढ़ते नहीं, ठीक हैं, आगे हम लोग अपने बढ़ते हैं, जो हमारा, 15 नंबर का सवा फंद्रा नंबर सवारा है कि कुछ रहा है तुझे मैं चिर्ट प्रंपर रहा है हुच्छ वत्रहरक बताना है अत्ति लिखेंगे, आशीत लिखेंगे, अथवा स्तह लिखेंगे, अथवा संद लिखेंगे, ठीक, आपको सही उत्तर देना है दिया, कौन सा इसका उत्तर सही है, D नंबर, क्यों, D नंबर सही है न, पंद्रा नंबर कोईशन का आंसर D सही है, आप इसका जल्दी से उत्तर तो आपको ध्यान से पढ़के सवाल पढ़के इसका उत्तर देना है तो पंद्रा नंबर सवाल क्या है आसीत जो सब्त है इस पद का लगला कार में जब रूप परिवर्तन होगा तो वह आसीत हो जाएगा फरको में पंद्रा सवाल को देख लिया है अब हमने फ्याओ बता है के जगान सब्त का प्रयोक कहा तो हुए है कमिन्ट में आप बदाएं, जगान सब्चा का प्रयोग कहां पर हुआ, 16 नमबर प्रश्ण है कि जगान में लकार है, काउं सा लकार है, लट लकार है, लग लकार है, या लिज लकार है तो आपको इसका सही उत्तर बतानाँ, ठीक है न, जल्दी से आप सभी इसका सही उत्तर प्रियोग कहां पर हुआ का ठीक है न तो जो शोला नमबर प्रशन है उसका सही आंसर क्या होगा बी नमबर इसका सही आंसर होगा इसका लिट लगार है ठीक है सब्त रिशुपद है इस सब्त रिशिए में कौंसा समास है आपको ये वताना है कि सब्त रिश्यामे समास है याम चैनल paradox मार ढरती नहीं दो बहुत ब्रिहान दीजी, ठीक है आईसे जल्बाजी नहीं करना है बहुत ही 10 चित्व होकर कि 7 चित्व होकर कि ध्याम से होकर कि exercise मेरे सवाल को देखना है और बढ़िया छोग garant प्रत्षत इडिय आपको अपना 100 प्रत्षत इडियान देंगी तो जाहिर सी वात्ते के सखलता आपको मिलेगी निश्यत मिलेगी इसमें कोई सन्धेह नहीं है ठीक है, तो सब्त रिशया में समास कोई सा है सब्त रिशया में समास है तत्पूर वुरु समास क्या है आगे बढ़ते हैं अपने 18 नंबर सवाल पे 8 नमबर हमारा स्वाल है कि दुयमुनम इत्यस्मिन पदे समासा, अस्ती, 18 नमबर जो सवाल है उसमें पूछ रहा कि 2 यमुनम, ऐस्तर पद रहा temas है? तो आपको बताना है कि दिव समास है, द्वंद समास है, अब यही महाव समास है, कि तत्पुर समास है, ठीक है तो? ठीक है जल्दी से आप से इसका वक्तर दिए वयां करते रहेंगे दिरे धीरे मज़ित पाते रहेंगे इसमें कोigator नहीं है ठीक है तो dhuhyam prevam तो अब्याही भाव समास है ठीक है जल्दी से आप से इस प्रस्ण कअ देखिए अठारा नंबर प्रस्ण का जो अंसर है वो है अभ्यई भाव समास ठीक है हम लोग आगे बढ़ते है 19 नमबर दो सवाल है ठीक 19 नमबर सवाल में क्या है 19 नमबर सवाल है कि हरे प्लस ए यह लोग संधी है यह जब संधी होगा तो इसमें कौन सा सुथ रूप बनेगा हरे बनेगा अत्वा हरो बनेगा अत्वा हरे बनेगा अत्वा हरया बनेगा ठीक है आप सवी को बताना है कि हरे प्लस ए में कौन जब संधी होगी तो कौन सा रूप बनेगा ठीक है यह बनेगा अत्वा यह बनेगा अत्वा हरे बनेगा अत्वा हरो बनेगा टिक न, तो आपको तो रहा है इसका तो हरे इसका सही आंसर अब हम लोग अपने अंतिम प्रश्ण पर चलते हैं अंतिम प्रश्ण हमारा क्या है तो एक वीडियो को याद करने का उस वीडियो को आप सभी देख सकते हैं बहुत ही तरीकि सप्ध़ाया है वहां जाकर कि आप सभी देख सकते हैं ठीक है ना तो परस्मी क्या पूछ रहा है ग्रीवा भंग अविराम मुहरा अनुपते संदने दथ दुश्टिही ये आपको बताना है कि ये पंक्ति कहां से आईए तो ये पंक्ति अविज्यान साखुनतलम से आईए अविज्यान साख साकुर्टलम से पंक्ति आई है ठीक है और इस के लेखक है काली दाश ठीक है इसके लेखक है और पुशरा आ यह पंक्ति तो हमने बताया कि अभिग्यां यह रूपक की नातक विधा है, पुना चंद इसमें पूछ रहा है कि चंद इसमें काउच रहा है भया, तो आपको उतारा है कि सारदूल विकेडिक चंद है, ठीक है, अतवा स्रग धरा चंद है, अतवा हारिनी चंद है, अतवा सिखरनी चंद है, ठीक है, आपको बतारा है किसमें से कौँ सा चंद है, ठीक है ना, तो जल्ली से इसका उत्तर दीजिए, आप समझे लो, कि इसका आंसर क्या होगा, और बढ़ियां से तयारी करते हैं, चुक्छ प्रकार से पूछ लेता है, सा इकीस वर्ण है, ठीक है ना, तो सादूल विकेडित में 21 वर्ण होते नहीं है, सादूल विकेडित में कितने वर्ण होते हैं, उन्नीस वर्ण होते हैं, ठीक है ना, उन्नीस वर्ण होते हैं, तो इसको कार देजिए, यह होगा नहीं, सिखरनी छंद का लक्षन है कि, क्या है सिखरनी तो सिखरनी भी नहीं होगा अब बचा हारिनी और स्रगधरा ठीक अब ये दो चंद बचे तो अब ये दो चंदों में इसका सही आंसर क्या है आपको बताना है इसमें कौसा चंद है तो भाईया 20 नमबर का जो प्रशन है उस प्रशन का आज़र क्या है स्रगधरा ठीक ये इसका सही उत्तर हुआ स्रगधरा इसका चंद है च्ग ये इसके जब कर हाए इसे प्रकार से एक्जाम में इस से और ँवी को सकता है कि पाइटल उसका चेंज कर दे तो इक्जाम में तो आपको मिलाने के लिए आसकता है इस प्रशन पूछ सकते हैं या वार्णिक चंद और मांत्रिक चंद कौन कों से ये लिख सकते हैं तो इस प्रकार का भी मिलाने का दे सकते हैं मतलब आपको एक प्रसन आपको पढ़ना है कि छंद किसमे क्या है बढ़ियां से पढ़ेंगे तो उसको किसी भी प्रकार से घुमाएं तो आप उसको आसानी से कर ले जाएंगे तो आप उसका सही सही उत्तर दे दें जैसे आप इस प्रकार से कहिए इस प्रकार की पढ़ाई होनी चाहिए ठीक है तो सवाल कहीं से भी आए ठीक है आप करना है आप उच्छो कुछी महाराज हम सब कर ले जाएंगे यह भाव होना चाहिए इतना आत्म विश्वास होना चाहिए ठीक है तो इसी के साथ हम लोग अगले प्रसन पर आपने चलते हम लोग अगले क्लास में फिर से भी लेंगे तब तक के लिए हर योग नमो नमा